नमस्कार मित्रों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ, जैसा कि आप पेपर की कटिंग में लगातार कई बार आप देख भी रहे होंगे, जिन लोगों ने नहीं देखा उसके बारे में भी मैं बता दे रहा हूँ कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने चुनाव को देखते हुए, लोकसभा चुनाव को देखते हुए आह्वान किया है कि एक सौ तिरासी जो पद खाली पड़े हैं उन पर चौकीदारों की नियुक्तियाँ बहुत जल्द से जल्द की जाएं। प्यारे मित्रों, ये बात करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा वीडियो क्लिप दिखा दे रहा हूँ। ये रेतिया क्षेत्र जिला बहराइच का है, जहाँ पर अध्यापकों ने सरकारी स्कूल में कन्याओं को खाना खिला करके उनको विदा किया और कहीं ना कहीं माता रानी का दिन है और ये अच्छे कार्य को देखते हुए मुझे लगता है कि इस तरह से हर किसी की सोच बननी चाहिए। इस वीडियो क्लिप को भी आप देख लीजिए, उसके बाद आपसे हम चर्चा करेंगे। और वहाँ की जो हमारी रिपोर्टर हैं माला निषाद, उनके द्वारा ये वीडियो जारी किया गया है। ज़रा इस क्लिप को देख लीजिए, उसके बाद मैं आपसे वार्ता करता हूँ। आपने इस क्लिप को देख लिया है, इसके लिए मैं शुभकामनाएं देता हूं आप सभी को। माता रानी के दिन चल रहे हैं और जो भी अच्छा कार्य कर रहे हैं उनको आ, हमारी तरफ से शुभकामनाएं हैं कि अच्छा कार्य करते रहें, जरूर ईश्वर कुछ ना कुछ अच्छा करेगा। और आ, कहीं ना कहीं स्कूलों में अध्यापकों की ये सोच अगर हो रही है कन्याओं को लेकर तो ये बहुत अच्छी बात है और ऐसा हर स्कूल में होना चाहिए। जो हमारी संस्कृति है उसे जिंदा रखना है। तो एक सौ तिरासी पद की मैं अगर जो बात करूं तो एक सौ तिरासी जो पद है मेरे प्यारे भाई, वो पूरे कैलकुलेशन के साथ अगर देखा जाए, जो अभी आपने देखा होगा कि एक ब्यौरा मांगा गया मांगा गया था अधिकारियों से कि भाई पूरा ब्यौरा दीजिए विभागों का कि भाई इसमें आ, कौन से पद खाली पड़े हैं, क्या होने वाला। तो वो ब्यौरा को देख करके सरकार की नज़र में एक सौ तिरासी पद खाली हैं, वो कहीं कहीं भी हो सकते हैं, इस बात को मान लीजिए। ज़रूरी नहीं है, बस यह है कि कुछ जिले ऐसे हैं कि जहाँ पर ज़्यादा नियुक्तियाँ हैं। लेकिन अब इस पर आपको करना क्या है, आप अगर अगर आपके पिताजी चौकीदार हैं और वो चलने में असमर्थ हैं, अगर आप उनकी जगह ड्यूटी जा रहे हैं या कर रहे थे, तो आप अब जाकर के डीएम से मिल सकते हो और डीएम के जो बाबू होते हैं उनसे मिल करके अपनी नियुक्ति आराम से करवा सकते हो। क्योंकि अगर जरा से भी चूक जाओगे तो वहाँ पर दूसरा भी नियुक्त किया जा सकता है, तो फिर आप रह जाएंगे। तो इसलिए आप डीएम के पास जाएं और उनसे मुलाकात करें, उनके जो बाबू हैं उनसे मिलें, उनसे मिलकर उनको समस्या बताएं कि मेरे पिताजी असमर्थ हैं और मैं पिताजी की जगह पर चौकीदारी की नौकरी करना चाहता हूं। इस तरीके से बोल करके आप वहाँ नियुक्ति अपनी करवा सकते हो प्यार मोहब्बत से। तो पहले तो आप लोग लग जाइए इस मिशन में, क्योंकि अब कार्यक्रम स्टार्ट हो रहा है, नहीं तो बाद में आप रह जाओगे। दूसरी चीज़, गुप्त सूचना के अंतर्गत की जगह लगातार आप पेपरों में देख पा रहे होंगे, योगी सरकार की मंशा है, वो ये कह रही है कि मैं गोपनीय बजट लाऊंगा। उस गोपनीय बजट में अभी किसी भी तरह से किसी भी विभाग को नहीं बताया गया कि उसके लिए क्या करने जा रही है योगी सरकार, लेकिन बोला है कि दिवाली तक हम आपको तोहफा देंगे। अब क्या तोहफा देंगे ये भगवान मालिक है। लेकिन यहाँ पर संभव को असंभव और असंभव को संभव बनाना भी आना चाहिए। तो मैंने फ़िलहाल अभी गंगाराम जी को और अन्य अपने साथियों को बोल दिया है कि वो मंगलवार तक किसी भी तरह से लखनऊ आए और जो धरना और आंदोलन की जो डेट है वो निर्धारित की जाए। और मुझे ऐसा लगता है कि ये डेट बहुत जल्दी हम निर्धारित कर देंगे दो चार दिन में। निर्धारित होने के बाद अगर सरकार हमारी मंशा को पूरा कर देती है और हमारे ग्राम चौकीदारों के साथ इनका जो मानदेय है बढ़ा देती है अगर दिवाली से पहले तो इस धरने को निरस्त कर दिया जाएगा। लेकिन अगर नहीं करती है तो उसके लिए ये करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन उम्मीद है हमें कि सरकार ने अपने मुँह से बोला है मुख्य बिंदुओं से तो मुझे उम्मीद है कि योगी जी ज़रूर मेहरबान होंगे और कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर मैं बताऊँ तो 99 परसेंट मैं कह सकता हूँ कि अब की बार चौकीदारों का कुछ ना कुछ भला होने की संभावना पूरी तरह से बन चुकी है। अब इसमें चाहे कोई व्यक्ति अपना श्रेय लिए घूमे या उसके पहले धरना पटक पटक के करके चलाए और फिर वो कहे कि नहीं नहीं, मैंने करवा दिया तो ये किसी के कहने और उसका कहने पे मत आइएगा, क्योंकि ये सूचना तो मैं आपको पहले ही दे दे रहा हूँ। तो वो लोग धरना कब करेंगे, क्या करेंगे, मुझे भगवान मालिक। सुनने में आ रहा है कि कुछ ऐसे लोग कह रहे हैं तो फ़िलहाल हम ये आपसे कहना चाह रहे हैं कि देखिए, जो भी होगा, ये आपकी जो जीत हो रही है, चौदह तारीख को लेकर के ही हो रही है, और अभी पंद्रह तारीख को हर ज़िले में जो जिस तरीके से कार्य किया हमारे लोगों ने तो कहीं ना कहीं ये सरकार तक चीज़ें पहुँच रही हैं तो सरकार इस पर मंशा करते हुए आपकी वेतन वृद्धि अवश्य करेगी। ये मुझे विश्वास है 99 परसेंट एक परसेंट हो सकता है कि किसी कारणवश अगर झोल मोल करती है तो उसके लिए हमारा आंदोलन तैयार है। ठीक है बंधुओं, आप लोग निश्चिंत रहें, चिंता ना करें, कोई सवाल होता है आप तुरंत उसका जवाब ले सकते हैं, कोई दिक्कत आदि कमेंट कर सकते हैं। और फिलहाल मैं आ, मैं भी बहुत व्यस्तता में इस समय रह रहा हूँ, इसलिए बहुत सारी चीज़ों पर हम ध्यान नहीं दे पा रहे हैं, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। लेकिन जो नियुक्तियों की बात है तो अपने आ, उस पर लग जाइए मिशन पे और साफ़ सुथरी तरीके से आप अपनी नियुक्तियाँ करवा सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, अनुद्र।